तो आज के हमारी इस क्लास में आपके साथ हम बातचीत करने जा रहे हैं Excel के अंदर इफ फॉर्मूले के बारे में। इफ में हम एंड और और को थोड़ा सा विस्तार से पढ़ेंगे, साथ में नेस्टेड if के बारे में भी जानेंगे। तो नेस्टेड if हमारा आज का सेशन है। तो जैसे हमारे पास कुछ सेल्स फिगर है, अब प्रॉब्लम ये है कि अगर मान लीजिए इसमें फिफ्टी टू एट्टी करना है, फिफ्टी टू एट्टी करना है, तो इसके लिए क्या करेंगे हम, इसके लिए एंड का फॉर्मूला लगाएंगे, सेलेक्ट करेंगे ग्रेटर देन एट्टी, फिर लेस देन इक्वल टू नहीं, it's greater than fifty fifty और इसको सिलेक्ट किया और बोला less than equal to eighty. अगर ऐसा होता है तो रिजल्ट ट्रू या फॉल्स आता है। अब ट्रू फॉल्स को आप चाहे तो लगा सकते हैं। देखिए मल्टीपल कंडीशन तो है नहीं, सिंगल कंडीशन है। जैसे अगर greater than fifty less than fifty हो तो फाइव फाइव हंड्रेड आना चाहिए, यहाँ ग्रेटर देन फिफ्टी हो तो नहीं eighty, greater than eighty, greater than eighty हो तो वन हंड्रेड आना चाहिए, टू हंड्रेड, यहाँ फाइव हंड्रेड। ऐसे केसेस में हम यहाँ नेस्टेड if लगाएंगे, क्योंकि एंड यहाँ फिर वर्क नहीं करेगा, क्योंकि एंड तभी वर्क करता है जब आपके पास multiple condition but single result होता है, multiple conditions with single result होता है। तो यहाँ पे हम एंड का फॉर्मूला नहीं लगेगा, इफ का लगाएंगे कि इफ अगर a greater than equal to fifty है, अगेन हम कंडीशन देंगे कि इफ अगर a less than equal to eighty है, अगर ऐसा होता है तो फाइव हंड्रेड, अदरवाइज वन हंड्रेड। क्योंकि यहाँ जो फॉल्स पार्ट को कौन सा आएगा, जो ग्रेटर देन फिफ्टी होगा, क्योंकि सेकेंड if तभी चलेगा जब फर्स्ट if हमारा फुलफिल होगा, राइट। तो फिर यहाँ पे क्लोज करते हैं, यहाँ पे टू हंड्रेड करते, रिजल्ट देखिए आपके सामने। तो कैसे वर्क कर रहा है इसको समझिए। ये सबसे पहले इसको चलाएगा, अगर ग्रेटर देन फिफ्टी हुआ तो दूसरे इफ को फॉरवर्ड करेगा, नहीं तो सीधे वन हंड्रेड को शो, टू हंड्रेड को शो करेगा। फिर दूसरा if check करेगा, अगर फुलफिल हुआ तो ये फाइव हंड्रेड को शो करेगा, अदरवाइज वन हंड्रेड को शो। तो अब्बासी जी, जयवर्धन जी, कोई डाउट इसमें?
नहीं सर, कोई डाउट नहीं है।
अ, सर थोड़ा सा एक बार और बता दीजिए, मैं फैन चलाने में चक्कर में रह गया।
इसमें क्या दिक्कत बताइए, कहाँ समझ में नहीं आ रहा आपको? हमने क्या किया, एक इफ लगाया, उसके अंदर टू पार्ट में जो हम रिजल्ट देते हैं ना, यहाँ पे हम क्या, यहाँ पे फाइव हंड्रेड लिखते हैं ना,
हम्म हम्म।
यहाँ पे हम एट हंड्रेड या फाइव हंड्रेड लिखेंगे, लिखेंगे ना, उसके जगह पे हमने क्या किया, हमने इसके जगह पे एक और इफ का फॉर्मूला दिया,
हाँ हाँ। ओके।
समझे।
हम्म हम्म हम्म।
अब इसी को थोड़ा सा अगर विस्तृत रूप में जाने तो मैंने यहाँ पे नेम दिया हो
ओके।
और यहाँ पे subject one, subject two, subject three, subject four, चार सब्जेक्ट मैंने किया
ओके।
और इसमें मैंने मान लीजिए कि रिजल्ट दे दिया। अब मुझे इसमें रिजल्ट पास और फेल चाहिए। अगर सारे सब्जेक्ट ग्रेटर देन थर्टी होते हैं तो पास,
हम्म
अदरवाइज फेल। अब यहाँ पे मल्टीपल कंडीशंस है लेकिन रिजल्ट सिंगल है, तो यहाँ हम क्या यूज कर लेंगे, एंड यूज कर लेंगे। एंड इसको सेलेक्ट करते हैं, ग्रेटर देन थर्टी कॉमा इसको लिया greater than equal to thirty, इसको सेलेक्ट किया greater than equal to thirty, इसको सेलेक्ट किया greater than equal to thirty. ठीक है, तो B two is greater than thirty, C two is greater than thirty, D two is greater than thirty.
hmm.
फिर एंटर प्रेस कीजिए, रिजल्ट आपका ट्रू और फॉल्स में आएगा। किस में आएगा?
ट्रू और false.
True and false. नीचे तक ड्रैग कीजिए, रिजल्ट आपके साथ। अब ट्रू एंड फॉल्स को पास और फेल के लिए इफ लगा सकते हैं, सिंपल if लगाया और इसको हमने कर दिया पास एंड फेल। ठीक है,
हम्म।
समझे?
Yes sir.
लेकिन इसी चीज को नेस्टेड if के साथ करना है तो तो यहाँ पे लगाएंगे Formula if, select किया कि अगर ये ग्रेटर देन फिफ्टी है, फिर इसको सेलेक्ट किया if greater than equal to fifty नहीं थर्टी है, माफ कीजिएगा यहाँ थर्टी है, फिर यहाँ पे थर्टी कॉमा अगेन if इसको सेलेक्ट किया ग्रेटर देन थर्टी है, इफ इसको सेलेक्ट किया कि greater than equal to thirty है, अगर ऐसा है तो pass, otherwise fail. But fail कौन सा, तो हमने बोला subject four, subject four fail, क्योंकि हर इफ का true false and false part दो होता है, तो ये फोर्थ if का ट्रू पार्ट हो गया, conditions true part and false part.
हम्म।
तो यहाँ पास होने की संभावना एक बार है, बट फेल होने की संभावना चार बार। अब यहाँ पे आएंगे तो ये आगे हम किसमें थर्ड if में आ गए, और यहाँ पे सब्जेक्ट थ्री फेल, ठीक है। फिर अगेन दूसरा में subject two is fail and यहाँ पे subject one is fail. Enter press कीजिए, रिजल्ट आपके सामने। अब इसको समझिए कि कैसे वर्क कर रहा है। यहाँ पे देखिए, सबसे पहले चला एक कंडीशन, अगर ये फुलफिल होगा तो दूसरे कंडीशन को शो करेगा, अदरवाइज सीधे सब्जेक्ट वन को शो करेगा। फिर यहाँ पे आते हैं, अगर ये फुलफिल हुआ तो तीसरे को फॉरवर्ड करेगा, नहीं तो सीधे सब्जेक्ट टू को आएगा। अब इसको लिया, अगर फुलफिल हुआ तो सब्जेक्ट थ्री को, अदरवाइज यहाँ पे, एंड सब्जेक्ट नंबर फोर अगर हुआ तो ये पास देगा, अदरवाइज सब्जेक्ट फोर। लेकिन इसमें कोई एक सब्जेक्ट ही दिखाएगा, क्योंकि एक बार फॉल्स होने के बाद वो दूसरा इफ नहीं चल रहा है, वो सीधे बाहर हो जा रहा है,
हम्म।
ठीक है,
हम्म।
समझे।
Yes sir.
अब इसका यूज बहुत सारी जगहों पे करते हैं। अब थोड़ा देर पहले किसी ने मुझसे पूछा है एक लोन एथोराइजेशन का, एक लोन एफ डी कैलकुलेटर का एक बनाने के लिए, उसमें भी हम इफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे, देखिए, तो सबसे पहले जब कोई लेआउट बनाते हैं तो एक बार हम ग्रिड लाइन हटा देते हैं, यहाँ पे हम डालते हैं पीवी फ्यूचर वैल्यू क्या होनी चाहिए। तो एक एक छोटा सा मैं टॉपिक बना रहा हूँ, देखा दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ से हमने बॉर्डर लिया और इस बॉर्डर के अंदर में कलर कर देते हैं ग्रीन। फिर यहाँ पे हम रेट देते हैं, इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट में बॉर्डर दे दिया, ए दे दिया। उसके बाद यहाँ पे हो जाता है ईयर, ईयर हो गया। इसके बाद यहाँ हो जाता है हमारे पास नहीं इंटरेस्ट, और यहाँ पे टोटल, और और चीज़ें भी दे सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि ईयर, पीरियड। अब यहाँ पे अब यहाँ पे भी दे सकते हैं कि कितने साल का चाहिए आपको ईयर, तीन चीज़ें भी कर सकते हैं कि कितने साल का चाहिए। अब यहाँ पे मैं वन दे दिया मैनुअली, लेकिन मैं चाहता हूँ पाँच साल का होना चाहिए, एक से लेके पाँच तक के सीरियल यहाँ बननी चाहिए, चार साल का चार साल की बननी चाहिए। तो यहाँ पे हम इफ का फॉर्मूला लगाएंगे कि इफ इसमें प्लस वन करने पे ग्रेटर देन अगर फाइव है या जो भी नंबर दिया हुआ वो है, तो यहाँ पे ब्लैंक हो जाए, अदरवाइज ऊपर वाली वैल्यू में प्लस वन। नीचे ड्रैग करेंगे तो के थ्री जो है के फोर हो जाएगा, तो के थ्री को क्या कर देते हैं, फ्रीज कर देते हैं। अब नीचे की तरफ ड्रैग कर देते हैं। इसे कितना हुआ क्या, एक मिनट, इसमें एरर आएगा, एरर आ सकता है, तो एरर ना आए इसके लिए हम इस सारे फॉर्मूले को if error के अंदर डाल दें।
हम्म।
ठीक है सर।
हम्म।
अब आ रही आती है कि कितना इंटरेस्ट, तो हमारे पास फॉर्मूला होता है, जैसे मान लीजिए कि फिफ्टी थाउजेंड है हमारा रेट, मान लीजिए। अब रेट को परसेंटेज में टाइप करना है तो ऊपर परसेंट का सिंबल दे देते हैं, तो यहाँ पे हम बोलते हैं कि सिक्स परसेंट है, पाँच साल हो गया। अब मैं यहाँ इंटरेस्ट, यहाँ पे टोटल अमाउंट निकालूंगा तो इंटरेस्ट अपने आप निकल जाएगा। तो यहाँ पे हम देते हैं एफ बी का फॉर्मूला, फ्यूचर वैल्यू। तो फ्यूचर वैल्यू में रेट हो जाएगा हमारा, लेकिन मंथली कैलकुलेशन करनी है तो डिवाइड बाय ट्वेल्व कर देते हैं। टाइम एन पी आर टाइम पहले एक साल का निकालना चाहते हैं तो मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व, और पी एम टी नहीं है पी वी है, मतलब कि पचास हजार रुपया हमारा अभी इन्वेस्ट हो रहा है, ये आ गया। बट ये आएगा माइनस में, क्योंकि फाइनेंशियल फॉर्मूला कोई भी रिजल्ट देता है फाइनेंस में, तो हम ए वी एस का फॉर्मूला लगा देंगे, चाहे इसके आगे ए वी एस लगा सकते हैं, चाहे इसके आगे माइनस लिख दीजिए तो ये प्लस में हो जाएगा। अब इंटरेस्ट कितना आया, जाहिर सी बात है कि इसमें से हम क्या माइनस करेंगे, फिफ्टी थाउजेंड का, तो इंटरेस्ट आ गया।
हम्म। हम्म।
अब इसको आगे हमें ड्रैग करना है, तो डी थ्री को फ्रीज कर देते हैं ताकि हम नीचे इसको ड्रैग कर सकें। पर ड्रैग तो किया, बट इस तरह का ये माइनस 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 आ रहा है। तो मैं चाहता हूँ कि जब ड्रैग करूँ तो जब इसके आगे वैल्यू हो तभी दिखे, अदरवाइज ब्लैंक हो। तो इसको इफ फॉर्मूले के अंदर डालना होगा कि इफ अगर ए वाली value is not equal to blank तो ए दिखे, अदरवाइज ब्लैंक हो जाए। इससे क्या होगा कि जितना सीरियल नंबर है ना आपका उतना ही दिखेगा। अब इस फॉर्मूले को भी नीचे ड्रैग करना है हमें, इसमें भी हमें सिंपल देना है कि इफ अगर a not equal to blank है तो ये चले, अदरवाइज ब्लैंक।
हम्म।
अब जी ये चीजें करने की जरूरत नहीं है, आप मैनुअली लगा सकते हैं सब में मैनुअल। अब ये चीज लगा दी तो एक ही फॉर्मूला डायनेमिक हो गया, बट आप एक एक करके भी लगा सकते हैं पर वो मुश्किल हो जाएगी। नीचे ड्रैग करना है हमें, तो हमें एच थ्री जो है टाइम रेट है इसको फ्रीज करना होगा, सी एट को फ्रीज करने की जरूरत नहीं है, डी थ्री को फ्रीज करना, डॉलर लगा दीजिए एफ फोर से शॉर्टकट है, नीचे की तरफ ड्रैग कीजिए, आ गया,
हम्म।
ठीक है सर।
हम्म।
अब आता है पीरियड, तो यहाँ पे आपको एक चीज और इनपुट लेना चाहिए कि स्टार्ट ईयर, कि कब से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है ना। तो स्टार्ट ईयर में मान लीजिए कि मैं दो हज़ार बाईस से शुरू कर रहा हूँ, दो हज़ार बाईस, तो पीरियड क्या हो जाएगा यहाँ पे, पीरियड हो जाएगा इन्वर्टेड कॉमा में लिखेंगे फ्रॉम एन परसेंट दो हज़ार बाईस, फिर एन परसेंट टू फिर एन परसेंट दो हज़ार बाईस प्लस this number, तो दो हज़ार बाईस या दो हज़ार तेईस में इतना। अब नीचे ड्रैग करना है तो हमें एन थ्री को एफ फोर से फ्रीज करना होगा ना, ताकि एन थ्री एन फोर ना बने।
हम्म,
हम नीचे तक भी ड्रैग कर सकते हैं, लेकिन फिर यहाँ वैल्यू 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 एरर आएगा क्योंकि यहाँ ब्लैंक है। तो आप इसको पूरे फॉर्मूले को if error के अंदर में डाल दीजिए। ब्लैंक हो गया। अब इसको पकड़िए और एक एरिया लीजिए और इसको यहाँ से अच्छा सा एक बॉर्डर लगा दीजिए। ऊपर वाले आ, आ, इसको थोड़ा सा बड़ा कर दीजिए, इसको छोटा कर दीजिए, थोड़ा हिडन हो गया तो इसको मर्ज कर देते, ठीक है। हेडिंग को थोड़ा सा कलरफुल कर दीजिए। अब देखिए, अब मैं यहाँ पे ईयर बढ़ाता हूँ, छः साल करता हूँ तो छः साल का आ गया, सात साल करता हूँ तो सात साल का आ जाएगा, आठ साल आठ साल आ जाएगा, ठीक है, दस साल।
वाह, खाली नंबर टिपेंगे तो एंटर दाबेंगे।
क्योंकि हमने यहाँ पे फॉर्मूला लगाया, हमने क्या लगाया हुआ ऑटो सीक्वेंस का, कि जो यहाँ हम डालेंगे उसी का सीक्वेंस यहाँ तैयार। लेकिन आपके अगर लग नहीं लग रहा है कि नहीं पाँच साल हमारा फिक्स है, तो ये चीज़ सब डालने की ज़रूरत ये चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्ट जो यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं, number one two three four five लिख दीजिए और यहाँ पे जो है अपना फॉर्मूला लगा दीजिए किसका, माइनस का, और यहाँ लगा दीजिए पीवी का। बट क्या होगा कि आपको हर सेल में जाके मैनुअली लगाना पड़ेगा, आप ड्रैग करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, और ड्रैग करते भी हो तो आपको नॉर्मल करना होगा। तो ये डायनेमिक हुआ, ये क्या हुआ, डायनेमिक हुआ। इसी को अगर मैनुअल बनाएंगे तो कैसे बनेगा, पांच साल का आपको एक तो पहले फाउंडेशन होगा कि पांच साल फिक्स रखना है, पांच साल फिक्स है, उसके बाद यहाँ ईयर वगैरह देने की जरूरत नहीं है, ईयर देने की जरूरत नहीं, क्योंकि पांच साल जब फिक्स है हमारा तो यहाँ पे टू थ्री फोर फाइव और बाकी जो चीजें दी गई है ये चीजें भी देने की जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे सिंपल से लगाएंगे फॉर्मूला किसका, एफ बी का, एफ बी में इसको लेंगे रेट, सॉरी रेट ऊपर है ना, rate divide by twelve, time ये एक साल का है, पहले साल का निकल रहा है, मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व, और पीवी प्रेजेंट वैल्यू हमारा फिफ्टी थाउजेंड। ये माइनस में आएगा। और चाहते कि माइनस में ना आए तो दो तरीके हैं, आप खाए तो इसमें ये लगा दीजिए ए बी एस का फॉर्मूला एब्सोल्यूट का, लेकिन ए बी एस फॉर्मूला आपका हार्ड लग रहा है तो जस्ट माइनस प्रेस कर दीजिए, ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब नीचे ड्रैग कर, नीचे ड्रैग करना है तो नीचे ड्रैग कीजिए, नहीं तो फिर वापस इसमें बी के फॉर्मूला लगाइए। लेकिन नीचे ड्रैग करेंगे तो आपको फ्रीज करना होगा, क्योंकि जैसे नीचे ड्रैग करेंगे आपका जीरो आएगा, क्योंकि देखिए जो आपका थ्री था वो फोर बन गया, बन गया फोर। इसलिए इसको ड्रैग करने से पहले इसके ऊपर एफ फोर कर दीजिए जहां जहां थ्री डला हुआ है। अब सी एट को मत कीजिएगा, क्योंकि C eight C nine C ten बढ़ेगा, इसलिए करने की जरूरत नहीं है। तो मैनुअली एक एक करके लगाइए, चाहे इसको इस तरह से ड्रैग कर सकते हैं। अब मेरे पास इंटरेस्ट निकल गया, तो अब यहाँ जो है आप सिंपल सा बोल सकते हैं कि भाई इसको माइनस कर दीजिए इससे, रिजल्ट आ गया। मतलब कि विथ एक अमाउंट निकला ना, with interest, with interest minus principal, आपका इंटरेस्ट आ गया। अब इसको भी ड्रैग कर दीजिए नीचे की तरफ, या मैनुअली मैनुअली तो बहुत कम लोग लगाते हैं, लेकिन ड्रैग करने से पहले वही हमें क्या करना होगा, फ्रीज करना होगा डी थ्री को, ताकि डी फोर ना हो। बट ई एट को नहीं करना होगा, क्यों? फिर यहाँ ई नाइन नहीं होगा, ई टेन नहीं होगा। तो ये चीजें मैनुअली करने से बचने के लिए हम इसको ड्रैग करते हैं। अब पीरियड में हुआ तो पीरियड में अगर आप चाहते हैं कि भाई ईयर डायनेमिक हो तो आपको यहाँ पे मैनुअली लिखना पड़ेगा, अदरवाइज आप यहाँ कॉन्केटानेट का फॉर्मूला लगा सकते हैं। जैसे आप इन्वर्टेड कोमा में लिख दीजिए कि फ्रॉम, स्पेस दीजिए, फिर कॉन्केट लगा दीजिए और ईयर लिख दीजिए अपना, फिर वापस कॉन्केट कीजिए और यहाँ पे स्पेस टू स्पेस और फिर एन परसेंट में दो हज़ार बाईस प्लस वन, ये निकल जाएगा कि ये जो तिरपन हजार है दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस के बीच का है। अब इसको भी नीचे ड्रैग करना है तो क्या करना होगा, फ्रीज करना होगा किसको, ये जो, जो आपका एल थ्री है ना, जहां जहां एल थ्री है वहां वहां फ्रीज करना पड़ेगा। फ्रीज करने का शॉर्टकट सिंपल एफ एट है, सॉरी एफ फोर। अब इसको नीचे तक ड्रैग कर दीजिए, ये आपका पांच साल का फिक्स फॉर्मेट बन, पांच साल का फिक्स। आप यहाँ अमाउंट डालेंगे, यहाँ आप डालेंगे अपना इंटरेस्ट रेट, यहाँ डालेंगे कि आपका ईयर स्टार्ट कब हो रहा है, कब से लोन स्टार्ट होगा, उस हिसाब से आपका एक Loan Calculator बन जाएगा।
इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट में अगर डायनेमिक रहा तो चेंज उस भी हाँ, चेंज हो जाएगा।
तो यहाँ चेंज होगा ना, यहाँ पे चेंज कीजिए, नाइन परसेंट कीजिए, आ जाएगा नाइन परसेंट।
नहीं नहीं, जैसे M C S L R वाला जो होता है, जैसे बाईस से तेईस के बीच में सिक्स परसेंट था, तेईस से चौबीस के बीच में सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट हो।
तो फिर आपको यहाँ पे और इंटरेस्ट रेट यहाँ पे देना पड़ेगा ना,
अच्छा अच्छा। ओके।
ठीक है। अब देखिए हमने if conditions लगाए है, अब ये चीज क्यों बताया, आप कंपेयर कीजिए कि if with if और विदाउट if क्या क्या चीज है। सबसे पहली चीज है कि ये आपका पांच साल का फिक्स हो गया, क्या सर?
हम्म।
ये जो पहला आपका पांच साल का फिक्स है, बट इसमें क्या है, जैसे डायनेमिक, अगर मैं ईयर डालता हूँ, आपको आठ साल करता हूँ, तो ऑटोमेटिकली मेरा फॉर्मूला आठ साल तक का कैलकुलेशन देता है, क्योंकि हमने पहले से लगाए हुए फॉर्मूले। अब ये जो दिख रहा है इसको कंडीशनल फॉर्मेटिंग से इसको हम गायब भी कर सकते हैं कि भाई जो फॉर्मूला आए तो दिखे, अदरवाइज ना दिखे। क्या सर? एक काम कर सकते हैं कि इसकी बॉर्डर को मैं यहाँ से हटा देता हूँ, नो बॉर्डर कर देता हूँ। अब इसके ऊपर मैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग के न्यू रूल्स के यूज फॉर्मूला में आता हूँ और बोलता हूँ कि ए जो है not equal to blank होगा, सी एट एट को मुझे हटा देना है, ए सी रहने देना है। तो क्या करें, बॉर्डर में जाए और पूरा राउंड बॉर्डर लगा दे, और फिर फॉर्मेट पेंटर लीजिए और इसको नीचे तक पेंट कर दे। समझ गए सर? अब देखिए अगर अगर नौ साल होगा तो ऑटोमेटिक आ जाएगा, दस साल हुआ तो ऑटोमेटिक आ जाएगा, पांच साल हुआ कम जाएगा। समझे? तो यही डिफरेंस होता है कि जब किसी रिपोर्ट को आप मैनुअली तैयार करते हैं या आप उसको डायनेमिक करते हैं, तो दोनों में फर्क पता चल गया, समझे सर? अब जो लोग मेरी क्लास लेते हैं, जिनके पास अच्छी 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 नॉलेज है, वो इस तरह की चीज़ें यूज करते हैं। जो मेरी क्लास नहीं लेते हैं वो इस तरह की चीज़ें यूज करते हैं, या उनको पता नहीं है, यही डिपेंड करता है। तो इसकी जो है आप प्रैक्टिस कीजिए, फिर हम कल की क्लास में बताते हैं आपके साथ। ठीक है सर?